दूर की आकाशगंगा में राजा नामक एक भयभीत खरगोश अपने छोटे से अंतरिक्ष यान में राक्षसी सेना से भागते हुए अंतरिक्ष में भाग रहा था। क्रूर राक्षस राजा रक्तबीज के नेतृत्व में राक्षस राजा के कोमल मांस का स्वाद लेना चाहते थे। शरण पाने के लिए बेताब राजा का जहाज वैकुंठ ग्रह पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जो भगवान विष्णु का दिव्य निवास है। जैसे ही राजा मलबे से बाहर निकला, उसने नीली त्वचा और सुनहरे कवच में चमकते हुए विष्णु के राजसी रूप को देखा। कांपती हुई आवाज के साथ राजा ने दया की भीख मांगी, हे भगवान विष्णु, मुझे इन राक्षसों से बचाओ। वे मुझे, एक हानिरहित खरगोश को खा जाना चाहते हैं। विष्णु की दयालु आंखें मुस्कुराईं, डरो मत राजा, क्योंकि मैं तुम्हें नुकसान से बचाऊंगा। राजा को राक्षसों से बचाने के लिए विष्णु ने शक्तिशाली देवताओं की अपनी टीम को बुलाया। देवताओं के राजा इंद्र ने अपने शक्तिशाली बिजली के बोल्ट को चलाते हुए हमले का नेतृत्व किया। अग्नि देवता ने राक्षसी भीड़ को पीछे हटाने के लिए एक धधकती हुई आग उगल दी। साथ मिलकर देवताओं ने राजा के चारों ओर एक अभेद्य ढाल बनाई, जो उन्हें राक्षसों के तिड़कते हुए जबड़े और उस्तरे तीखे पंजों से बचाती थी। इंद्र की बिजली के बोल्टों ने अंधेरे आसमान को रोशन कर दिया, जबकि अग्नि की लपटों ने राक्षसी सेना को झुलसा दिया। शिव के त्रिशूल ने राक्षस राजा रक्तबीज को मार गिराया और राम के बाणों ने शेष राक्षसों को परास्त कर दिया। जीत उनकी हुई और देवताओं ने खुशी से जयकारे लगाए। राजा कृतज्ञता से अभिभूत होकर अपने जीवन को बचाने के लिए देवताओं को धन्यवाद दिया। विष्णु अपनी टीम की बहादुरी से प्रसन्न होकर मुस्कुराए। अब तुम सुरक्षित हो राजा, राक्षस तुम्हें फिर कभी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। और इसके साथ ही देवता अपने दिव्य निवासों में लौट आए। ब्रह्मांड के रक्षक के रूप में उनकी किंवदंती बढ़ती गई। राजा, जो अब आकाशगंगा की नजर में एक नायक बन गया था, अपने अंतरिक्ष यान में वापस लौट आया।